पेम मोदी ने की पार्सियों की काम की तारी भाजपा नेता सुब्रवर्यम स्वामी ने उठाए सवाल प्रधान मति नरिन मोदी मंगलवार को महारास्ट के एक दिन के दौरे पर थे इस दौरान उन्होंने पूरे के समीब देहु में 17 वी सच्टी के संत को समर्पित संत तुक बहस और खुली चर्चा की संस्कृति को मजबूत करने की दर्वत है जो वर्षों से भारत की पैचान रही है बाश्पा नेता सुब्रवर्यम स्वामी ने उठाए सवाल 1822 में फरदुन जी मजडबान द्वारस थापित गुजड़ाती अकबार बुम्भाई समचार के 200 साल पूरे होने पर प्रदानमति नरेद मोधी ने देश में उनके अपार योगदान के लिए पारस समुदाय की सरहना की पीम मोधी ने समार्चे पतरकारिता और समचारों की प्रसंकिता और योगदान पर भी बात की लेकिन पीम मोधी द्वारा पारस समुदाय के काम की सरहना क करने पर भाश्पा नेता सुप्रणेयम स्वामी ने सवाल उठाते में कहा कि मुदी को अधिक वचानक क्यों एसास हो गया कि पार्शी अद्भूत हैं मुंबई समचार समारों में उन्होंने पार्श समधाय के पज़ंशा की महरास्ट में शिफ सेना और भारती जंता पार्ट वर्ष गांट के समारों में कहा मुंबई समचार की सभी पाठकों बत्रकारों और करमचारियों को इस एतियासिक समचार पत्र की दो सभी वर्ष गांट पर हार्दिक शुपकामनाएं इन दो सदियों में अनेक पीडियों की जीवन को उनकी सरकारों को मुंबई समचार ने आवाज दी है उन्हें कहा कि मुंबई समचार ने आजादी के अंदोलन को भी आवाज दी और फिर आजाद भारत के 75 वर्षों को भी हर आयू के पार्टिकों तक पहुचाया है भार्षा का मादन जरूर गुजराती रहा लेकिन सरोकार राश्ट्रे था क्या कहा था पियम मोदी ने कहा कि अजादी के अंदोलन से लेकर भारत के नर्म दिर्माड तक पार्सी भाई बहनों का बहुत बड़ा योगदान है संख्या से हिसाब से उदाये देश की सबसे छोड़े समधाव में हैं और एक तरह से माइक्रो माइनरोटी है लेकिन सामर्थ और सेवा की हिस साथियों ने रास्षित में एक कर्म योगी की तरकाम किया है उसको भी हमेशा याद किया जाएगा भारत की मीडिया के सकरात में की योगदान से भारत को सौ साल के बाद सबसे बड़ी संकर से निवटने मदद मिली उन्हेंने कहा कि ये देश डिबेट और डिसकुशन की मा मुष्यक तरका नहें